परिवर्तित समयों के अनुसार मनुश्य का मन भी परिवर्तन होता है। अपने यानी बुढ़े आद्मियों ने हमारी तीन पुस्तो का राज्य देखा है। मेरा भी राज्य अभी दस पांच बर्सों से आप लोग देख रहे हैं। इसके पहले मेरे पिता जी का राज्य था। वह भी आपने देखा है। उसके पहले मेरे दादा जी का राज्य था, उसे भी आपने देखा है, अफेक्या कृतवा हमारी तीनों के राज्य में किसी का राज्य बढ़िया है, मेरे सासन बढ़िया है, या मेरे पिता जी का सासन बढ़िया है, या मेरे दादा जी का सासन बढ़िया है, एक से बाहर है हम आपने पर जो असर पड़ा वह बात कह सकते हैं उससे आप अंदाज अलगा दीजी उन्होंने कहा जब आपकी दादा जी का राज्य था तब मेरे उम्र 20 साल की थी और मैं बालू के टिले पर से आ रहा था मेरे कानों में एक स्त्री की रोने की आवाज पड़ी मै मैं उसके पास किया वह वैश्य जाती का स्त्री थी उसके शरीर पर लगभग 10,000 के जेवर लदे हुए थे वह रो रही थी मैंने पुछा की बहन तु क्यों रो रही है उसने बतलाया कि मैं गौना लेकर आपने पिहर से ससुराल जा रही थी मेरे साथ बेल गाड़ी तथा उ और एका एक हामला कर दिया हमारे जितने आदमी थे सब भाग गए तथा मैं भी भाग गई और बे सब माल लुट कर ले गए मैं अपनी प्रान को बचा कर इस तिले पर चली आई हूँ मैंने उसने पिहर तथा ससुराल का पता पुछा वह उसने वतलाया दिया मैं उसके ससु जानता था मैंने कहा कि वहिन तू कोई बात की फिकर मत कर मैं तुम्हें घर पर पहुंचा दूँगा अपनी बहन की समान समझकर में उससे उसकी ससुराल ले गया ससुराल बाले उसकी खोज में तो थे उनके पास पहले ही खबर पहुंच गई थि कि डाकू आये हैं और सब धन लुट कर ले गए हैं और आपने बहु को पता नहीं कहां चला गया मैंने वहां पहुंच कर उन्हें बताया कि टीलों के बीच बेट कर रो रही थी वहां घर पहुंच कर बहाल होकर रोने लगी और आपने साज ससुर पति को कहने लगी कि मेरी बड़ी भारी दुर्दसा क्या गुणगाउं अब आप लोगों उनको संतुष्ट करके भेजे इस पर सवसुराल बाले महराज आपने हमारा बड़ा उपकार किया है हमारी बहु को जीवन दान दिया है हमारी धन की रख्या की हम आपको एक हजार रुपिया पुरस्कार देना चाहते हैं मैंने कहा कि मैं रुपियों के लिए उपकार नहीं किया मैंने आपना कर्तव्य समझ कर यह कार्य किया मैंने सोचा कि तू मनुष्य है और यह मेरा धर्म है अतहां मैंने धर्म समझ कर यह कान किया है उन्होंने बहुत कोशिश की और कहा अच्छा 500 रुपिया लें कुछ तो लें किन्तु मैं यहाई भी तब तक अप्के दादा जी जीवित थे तब तक मेरी अशी बृती बनी रही जब आपकी दादाजी का शरीर सांत हो गया उस समय मेरी आयो करीब पचास वर्स की हो गई उस समय मेरी मन में यह बात आने लगी कि मुझे एक स्त्री मिली थी कैसा मौका था जंगल में उसका दस हजार रुपया का जेवर उताल लेता तो मुझे कौन पकड़ता वे दस हजार रुपये और आज तक ब्याज हो होता तो कितना हो जाता कि आठ आने के ब्याज से बारहा बर्स में दो गुना होता है इस प्रकार काफी रुपये हो जाती मैंने बड़े भूल की कि धर्म की जंडे को पकड़ कर बेठ गया अब धर्म मुझे क्या काम देगा यदी में वह गहना उताल लेता तो आज माला माल हो जाता एसी भावना मुझे में आने लगी विचार के द्वरा तो वह बात मुझे बूरी मालुम देती किन्तु रुपये की आशक्ति के कारण मन में यह बात आने लगती मैंने बड़ी भूल की वह रुपया घर में आ जाता तो आज मौज करता और कुमर साग आज आप मन में आने लगा कि उस समय उसे समझा कर आपने साथ ले आती तो बुढ़ापा के अवस्ता में स्त्री की स्त्री रहती और रुपये का रुपया दस हजार रुपयों का गहना थी आपने हजम हो जाता इस तरह मगर संसार की हालात परिवर्तित हो जाता है राजा परिवर्तन हो जाता है तो संसार आट्मीटिक ठोकला हो जाता है कौन राजा किस समय केसी बरताब करेगा ये हम लोग का हात में नहीं है लेकिन हम कैसे सुधर के रहें ये हम लोग का आद में और हमारी ताव केसी होगी हम किस तरह परिवर्तन होगे ये सब कुछ इंसान की बस में मगर आप इसी कहानिया सुनना चाहते हैं तो हमारा चैनल को सस्क्राइब करें और मगर अच्छा लगा तो लाइक करना और बहुत अच्छा लगा तो लोगों के साथ